हेलो स्टुडेंट्स, हाव यू, होब वोल आ गोड, आज हम लोग जो डिसकस करेंगे NCRT एक्सराइज 7.2 एक्सराइज के कोशन डिसकस करने से पहले दो इंपोर्टन थेोरम्स जो इस एक्सराइज में यूज होगी उनको डिसकस कर लेते हैं तो NCRT चैप्टर 7 के अंदर एक्सराइज 7.2 से पहले जो थेोरम गिवन है थेोरम 7.2 यह थेोरम क्या कहती है कि एंगल अपोजिट टू इक्वल साइड्स ओफ अफ अइसोसलेस ट्राइंगल आर इक्वल यानि कि आईसोसलेस ट्राइंगल में जो इक्वल साइड्स होती है उ उसके जो अपोजिट एंगल से रहेंगे वह दे क्या क्या होंगे इकवल होंगे प्रूफ देखते हैं इसका है ठीक है तो वह हम ट्राइंगल माल लेते हैं कि ट्रीआंगल Candle 16 ऐप और यह क्सिए अपको प्रूफ करना है कि जो एंगल है अपोजिट टू इक्वलunityर माल लेते हैं AB is equals to AC है तो आपको given क्या है AB equals to AC ठीक है आपको ये प्रूव करना है कि इनके जो opposite angle है वो भी equal है means angle B और angle C क्या है equal है because AB के opposite C angle है और AC का opposite B angle है तो to prove एंगल B equals to angle C ये चीज़ आपको prove करनी है तो इसको कैसे prove करेंगे देखो एक चोटी सी construction करनी पड़ेगी आपको construction क्या कर लेते हैं हम लोग A से angle A का bisector draw कर लेते हैं BC के उपर ठीक है construction में मैंने क्या कहा कि draw AD bisector of angle A AD draw करो जो angle A का क्या है bisector है ये इसका bisector है इसका meaning क्या हुआ ये जो दोनों angle है ये क्या है equal है means अगर ये x है तो ये भी क्या है x है ठीक है तो आप देखो आपको दो triangle बनी हुई दिख रही है AD B और AD C इन दोनों triangle के बारे में क्या कह सकते हूँ दोनों triangle में ये side equal है ये angle equal है जो AD है ये क्या है common side है दोनों में यानि कि side angle side side angle side से ये दोनों triangle क्या हो जाएंगी congrade तो आप लोग क्या लिखेंगे कि AB equals to AC ये given है AD is equals to AD common side दोनों triangle में and angle BAD is equals to angle CAD by construction तो by side angle side triangle ADB is congruent to triangle किसके हो जाएगा triangle ADC ठीक है ये दोनों triangle congruent है अगर ये दोनों triangle congruent है तिनके corresponding parts क्या रहेंगे इक्वल रहेंगे तो angle B के corresponding क्या रहें आप लोग कहेंगे एंगल B equals to angle C by CP CT यही हमें प्रूव करना था तो इसको आप लोग आज के बाद ध्यान रखेंगे कि ISO CELLS triangle में दो sides equal होती है और उनके जो opposite angle रहते हैं वो भी क्या होते हैं equal होते हैं ठीक है next जो theorem पढ़ेंगे वो इसका converse रहेगा Converse means ultra अब उसमें आपको angles equal given रहेंगे और आपको proof करना रहेगा कि sides क्या रहेंगी equal तो बच्चों यह बड़े ही simple proofs हैं और proof करने का benefit यह रहता है कि आपको एक अलग confidence रहता है कि हमने इन चीजों को proof कर रखता है तो result को जब question में use करते हैं तो एक अच्छी understanding बनती है अब यह Converse है सब्सक्राइब पर two theorem का कि side opposite to equal angles of a triangle are equal यानि कि अगर आपके पास में एक triangle है मान लोग वो triangle है A B C अगर इसमें कोई दो angle equal हो जाए तो उनके opposite sides पर क्या रहेंगी equal होगी तो हम लोग मान लेते हैं कि angle B equals to angle C ठीक है यह क्या है given तो आपको क्या prove करना है A B is equals to A C क्योंकि इन दोनों के opposite sides क्या है A B और A C है इनको equal prove करना है तो कैसे prove करेंगे this angle and this angle they are equal तो यहां भी एक construction कर लेते हैं A D ठीक है such that A D is bisector of angle A यह मान लोग X है और यह भी क्या है valid construction आप लोग कर सकते हैं किसी भी ट्राइंगल के अंदर या फिर किसी भी is symmetrical figure के अंदर valid होने चीए तो इस बाइसेक्टर तो इसली ड्रोग कर सकते हैं तो construction में मैंने क्या लिखा कि ड्रोव A D कि by sector of angle A angle A का by sector draw करो A D तो यह दोनों triangle तो बड़ी इसली आप अप concurrent प्रूव कर सकते हैं देखो यह angle is angle के equal यह वाला angle हमने construction से equal कर दिया A D का दोनों की common side है तो angle angle side angle angle side से दोनों triangle क्या हो जाएंगी concurrent तो इसके बारे में आप क्या लिखेंगे कि कि angle B equals to angle C given और angle B A D equals to angle C A D by construction ठीक है और A D is equals to A D यह कह है common side तो आप क्या कहेंगे by angle angle side criteria triangle A D B is congruent to triangle A D C जैसे ही यह दोनों triangle congruent हुई आप कहेंगे इनकी जितने भी corresponding parts बनेंग वो सारे क्या हो जाएंगे equal तो यहां से हमें A B उठाया तो कि हमें A B को प्रूफ करना है A C के equal तो यहां से क्या उठेगा उसके corresponding A C A B is equals to A C by C P C T ठीक है तो देखो बड़ा ही simple सा प्रूफ है बस एक construction को आपको जहान में रखना है कि construction क्या करनी है ठीक तो यह जो दो theorem समलोगों ने पढ़ी simple theorems और उनके proof उनसे भी ज़्यादा simple तो इन दोनों को आज के बाद यह ध्यान रखना कि isocellus triangle के अंदर दो sides equal होती है और उनके opposite angles भी equal होते है और किसी triangle में दो angles equal है तो उनके opposite sides भी क्या रहेंगी equal रहेगी ठीक है नेक्स देखते है exercise 7.2 का first question first question में यह क्या कहता है कि एक isocellus triangle है ABC with AB is equals to AC तो आप लोग rough construction करो triangle ABC का ठीक है ABC ABC और इसमें AB और AC क्या है equal है the bisector of angle B and angle C intersect each other at O angle B का bisector यह रहा मन लो और angle C का bisector yellow मन लो यह दोनों क्या करते हैं intersect करते हैं एक दूसरे को O के उपर तो यह point क्या बनेगा O यह bisector given है it means यह दोनों angle के part क्या रहेंगे equal यह X है तो यह भी X और यह Y है तो यह भी Y ठीक है आप करहें join A to O यह को ना O से join कर दो ठीक है वही अगर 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 तो AB का opposite angle क्या है C है और C को हमने क्या माना है Y अगर Y यह दोनों equal रहेंगे ठीक है इसको आप पाइससालस प्राफर्टिक भी बोल सकते हूं अब C की वैलियू क्या है पूरा एंगल C Y प्लस Y और पूरा एंगल B क्या है X प्लस X तो यह क्या हो जागा 2Y is equal to 2X अब 2 से 2 cancel out तो Y equals to क्या हो गया X अब इस छोटे वाले ट्राइंगल में देखो O, B, C के अंदर इन ट्राइंगल O, B, C Y is equal to X दो एंगल equal है तो इनके opposite sides पी क्या होंगी equal तो Y के opposite क्या है O, B और X के opposite क्या है O, C आप क्या लिकेंगे side opposite to equal angles equal angles के opposite sides ठीक है simple सा proof है अगर आप यह लिखना ना होता तो देखो हम डिरेक्टी कह सकते हैं 2X is equals to 2Y है तो इन दोनों का half भी equal हो जाएगा X equals to Y तो hence the proof थार्ड में यह कह रहा है यह प्रूव करो कि जो AO है that will bisect angle A AO bisects angle A यानि कि आपको इन दोनों angles को क्या करना है equal प्रूव करना है तो इन दोनों को equal कैसे प्रूव करेंगे अगर हम triangle A, O, B और A, O, C को congruent प्रूव कर दें तो प्रूव हो जाएगा तो देखो इन triangle A, O, C and triangle A, O, B इनको congruent कैसे प्रूव कर सकते हैं आपको A, B और A, C तो equal given है O, B और O, C आपने अभी equal प्रूव कर दिया और angle Y और X ये आपने पहले प्रूव कर रखा है तो side, angle, side side, angle, side से दोनों प्रेंगल क्या हो जाएगी congruent ठीक है देखो इसको लिखते हैं कि A, C is equals to A, B ये आपको given है और Y is equals to X ये प्रूव कर चुके हम लोग और O, B is equals to O, C ये भी क्या है प्रूवड है या फिर मैं यहाँ A, O, C लिख रखा है तो O, C is equals to O, B लिख दो जाएगी बात है तो बाई side, angle, side side, angle, side side, angle, side triangle A, O, C is congruent to triangle A, O, B अगर ये दोनों triangle congruent हैं तो इनके corresponding जो angles रहेंगे वो भी तो equal हो जाएगे तो angle A is equals to angle A हो जाएगा तो angle A यहाँ कौन सा है यह वाला part है और यहाँ angle A के है यह वाला part है ठीक है इसको मैं 2 बोल देता हूँ इसको मैं 3 बोल देता हूँ इस इंपलाई angle 2 equals to angle 3 by C, P, C, T और angle 2 और angle 3 equal हो गए इट मिन्स AO by sex angle A यह हो क्या कर रहा है bisect कर रहा है angle A को तो अगर आप step wise करें यह चीजों को तो proof क्या हो जाएगे बड़े ही simple हो जाएगे तो यहाँ क्या था कुछ भी नहीं था proof में simple proof थे ठीक है यह था आपका question number 1 नेक्स्ट देखते हैं question number second बड़ा easy question है यह कर रहा है AD is the perpendicular bisector of BC यानि कि AD के है perpendicular bisector है means BC के उपर perpendicular भी है और angle A का bisector भी है यह दोनों angles क्या है equal है bisector का meaning यहीं रहता है यह कर रहा है that triangle ABC is an isosalus triangle in which AB is equals to AC इसमें था हमें कुछ प्रूव करने की need ही नहीं है क्योंकि सब कुछ given है यह दोनों angle equal given है यह दोनों 90 degree given है AD क्या है common side यह दोनों triangle क्या हो जाएंगी concurrent by angle side angle आप क्या कहेंगे कि angle BAD is equals to angle C, A, D यह क्या है given है बस यह आपको bisector का meaning पता होना चाहिए ठीक है secondly यह angle 90 यह angle 90 और AD क्या है common side है AD equals to AD common side angle ADB is equals to angle ADC is equals to 90 degree ठीक है तो by angle side angle triangle ADB is congruent to triangle ADC यह congruency तो आपको अच्छे से लिखना आई गया होगा अब तक ठीक है अगर यह दोनों congruent है तो हमें AB और AC को इक्वल प्रूव कोना है तब ISOCलेस हो जाएगी AB is equals to AC क्योंकि यहाँ से AB उठाएगा तो यहाँ से AC आएगा by C, P, C, T hence triangle ABC is an isocellus triangle देखो कितरा simple proof था तो बच्चों देखो यह तो हमने लिखा है अगर लिखना ना होता तो यह एक सेकिंड का कुश्यन है हमने फटा-फट इसको कर दिया ठीक है नेक्स देखो कॉश्यन नमबर थ्री यह कह रहा है ABC is an isocellus triangle in which altitudes BE and CF are drawn to equal sides AC and AB respectively अब ना इसकी statement में बच्चे गड़बड कर देते हैं वो या तो BE, CF को equal मान लेते हैं ठीक है ठीकिन आपको equal क्या given है are drawn to equal sides AC and AB means आपको AB और AC equal given है यह चीज़ equal है बच्चे BE और CF को equal मान लेते हैं ठीक है यह कर रहा है और जो BE और CF यह कहा है perpendicularous draw किये गए है इन equal sides के उपर तो यह angle 90 degree हो जाएंगे आपको प्रूव क्या करना है कि BE is equal to CF आपको equal प्रूव करना है ठीक है तो देखो यह अगर 90 degree angle है तो यह भी आपका angle क्या रहेगा 90 degree यह 90 है तो यह भी 90 इसको मैं 1 बोल देता हूँ इसको मैं 2 बोल देता हूँ ठीक है अपना आप दो triangle देखो A, E, B और A, E, A, F, C इन दोनों triangle में 2 तो angle equal हो गए कौन से कौन से दो एक तो 1 और 2 equal है 1 किस में है A, E, B में है और 2 किस में है A, F, C में है और एक जो angle A है यह दोनों में क्या है common है ठीक है आप देखो लिख लेते हैं कि इन triangle A, E, B and triangle A, F, C इन दोनों में जब आप थोड़ा सा देखेंगे इनको आप अलग भी बना के देख सकते हैं यह लोग मैं यहाँ A, F, C को अलग बना लेता हूं A, F, C और A, E, B को यहाँ बना लेते हैं parts में जब split करके आप question को करेंगे न तो बड़ा easy question लगेगा आपको यह कहाँ A, E, और B अब आपको A, B किसके equal given है? A, C के equal है यह angle 90 degree, यहाँ यह वला angle 90 degree A इसमें भी angle पड़ा है यह angle यहाँ भी पड़ा है ठीक है? इसको हम लोगों ने 2 मान रखता है इसको 1 मानना है तो A, E, B और A, F, C में क्या-क्या चीज़ें आपको पता है A, B is equal to A, C given है और angle 1 equals to angle 2 equals to 90 degree यह भी given है angle A दोनों में क्या है? common है angle A equals to angle A common angle तो देखो angle, angle, side angle, angle, side दो angle equal और एक corresponding side equal A और unknown angle की बीच की side है तो यहाँ A और unknown angle की बीच की side है तो by double angle side triangle A, E, B is congruent to triangle A, F, C दोनों triangle क्या है? यह congruent है अब हमें क्या equal प्रूव करना था? B, E is equals to C, F तो यहाँ से B, E को उठाओ B, E जिस order में यहाँ से उठाया है? उसी order में यहाँ से B, E तो C, F C, F by C, P, C, T देखो, बड़ा ही simple proof है ठीक है? अब कुछ बच्चे यह भी सोच रहे होंगे कि क्या करें? सारे questions solve करके क्या करना है हमें? तो बच्चो इन questions को जब आप लोग अच्छे से करेंगे तो आपके mind में understanding build होगी ठीक है? और वो understanding आपको MCQ question हो या कोई competitive exam का question हो उसको solve करने में help करती है ठीक है? दीरे दीरे कब mind अपनी चीजों को set कर लेता है अपने according आपको पता ही नहीं चलता तो हर एक question important है हर एक question को अच्छे से ज़रूर करें नेक्स देखो क्या कह रहे हैं? इसने कहा ABC is a triangle in which altitudes BE and CF two sides AC and AB are equal देखो third or fourth question दोनों की statement में बच्चे पुसल हो जाते हैं इसमें क्या दिया है इसने कि altitudes BE and CF two sides AC and AB are equal यानि कि अब आपको altitudes equal given है ठीक है आपको given क्या है? altitudes equal तो आपको prove करना है कि जो triangle ABE है that is congruent to triangle ACF तो ये तो अभी अभी हम prove कर चुके हैं उसके जैसा similar kind prove हो जाएगा इसको हम लोग मान लेते हैं angle 1 इसको मान लेते हैं 2 अब आपको AB और AC equal ना देकर इसने BE और CF को equal दे दिया तो दो angle equal हो जाएगे एक तो common angle और एक angle है 90 degree एक क्या हो जाएगा इनका altitude equal हो जाएगा तो फिर वही angle angle side तो आप लोग क्या लिखेंगे कि इन triangle ABE and triangle ACF इन दोना में ABE में angle 1 equals to angle 2 equals to 90 degree ठीक है angle A equals to angle A common angle और BE is equal to CF यह क्या आपको given है क्योंकि आपको given है कि equal altitudes altitudes के हैं equal है ठीक है तो by angle angle side triangle ABE is congruent to triangle ACF दोने triangle को congruent prove कर दिया यह था आपका first part second part में यह कहता है prove that AB is equals to AC जैसे ही congruent prove हुई तो यहां से अगर मैं AB को उठाऊँ तो यहां से क्या लिख लेकर आएगा AC तो AB is equals to AC by CPCT और जब दो side equal एक किसी triangle में में तो triangle क्या हो जाती है आइसो सेलेस तो आपका second part proof हो जाएं ठीक है तो इस question में जो चीज़ इंपोर्टेंट है वो है इसकी statement बच्चे इस सीज़ में confused हो जाते हैं कि BE और CF इक्वल है या फिर altitudes और या फिर AC और AB इक्वल है आपको altitudes equal given है यहां BE और CF equal है इसने कहा altitudes BE and CF two sides AC and AB are equal मिन्स क्या है यह altitudes equal है ठीक है अगर यह चीज़ समझ में आ जाए तो question 4 क्या जाता है easy तो आप देख पारेगी हर एक question में little bit twist है तो हर एक question को आप लोग अच्चे से जरूर देखे question 5 देखो क्या करा है इसने कहा ABC and DBC are two isosalus triangles on the same base BC show that angle ABD is equal to angle ACD बड़ा easy question है एक step में करके भाग जाएंगे इस question को देखो ABC isosalus है यह दोनों side equal है तो हमने theorem पड़े थी कि अगर दो side equal है तो उनके opposite angle भी equal हो जाते है means अगर यह angle X है तो यह वाला angle भी क्या रहेगा X रहेगा ठीक है ऐसे ही B, D, C यह कहा है काईसalus triangle है और B, D और D, C क्या है आपको equal given है इन दोनों के opposite angle भी equal हो जाएंगे D, C के opposite angle अगर Y है तो यह angle भी क्या हो जाएगा Y ठीक है आप देख पाने है A, B, D तो A, B, D क्या है X प्लस Y और A, C, D भी क्या है X प्लस Y तो यह दोनों angle क्या प्रूव करती है आपने equal तो कि X प्लस Y angle यह है और X प्लस Y यह है यही प्रूव करना था कि A, B, D is equal to angle A, C, D तो देखो एक line का question था यह ठीक है simple question यह question भी आप एक line में कर सकते हैं इस question को या ज़्यादा ज़्यादा दो तिन line ले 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 गई है बस depend करता है आपके सोचने के उपर जिस बचे ने 1, 2, 3, 4 question अच्छे से किये होंगे theorem को अच्छे से देखा होगा उसके लिए question बड़े easy हो जाएंगे वसर competitive exam के question रहेंगे वो तो और भी easy हो जाएंगे ठीक है देखो आपको सारा काम figure के अंदर ही कर देना है आदा काम तो लिखना ही नहीं है यह कर रहा है ABC एक ISOCLS triangle है जिसके अंदर AB और AC equal है तो जैसे ही आपको पता चला AB और AC equal तो इनके opposite angle भी क्या हो जाएंगे equal यानि कि यह angle X है तो यह भी angle क्या रहेगा X रहेगा फिर यह क्या रहे है BA को produce करके point D तक ले जाया जाता है such that AD और AC equal है तो आप लोग ना एक बर इस triangle को देखो इस वाले triangle को ADC को यह जो triangle है इस triangle में AD और AC equal है मिन्स यह दो side equal है तो इनके जो opposite angle रहेंगे this and this यह भी क्या रहेंगे equal होंगे मिन्स अगर यह angle Y है तो यह angle भी क्या रहेगा आपका Y रहेगा ठीक है यानि कि आप क्या कहेंगे कि in triangle ABC AB is equal to AC this imply angle B या फिर मैं यह कहूँ कि ABC is equal to angle AC B equals to X से ठीक है और in triangle ADC AD is equal equals to AC तो side equal है तो उनके opposite angle भी क्या रहेंगे equal AD का opposite angle क्या है ACD और AC का opposite angle क्या है ADC equals to मालिया हमने Y से ठीक है यह बात आपको अच्छे से समझा आ गई कि यह जो छोटे वाली triangle यहां है ABC इसमें यह दोनों side equal तो इनके opposite angle equal इसमें यह दोनों side equal तो इनके opposite angle equal ठीक है triangle यह जो बड़े वाला triangle है in triangle BCD इसके तीनों angle का सम क्या रहेगा 180 degree तीनों angle क्या है एक angle X है एक Y है और एक है X plus Y यहनि कि X plus Y plus X plus Y is equals to 180 degree तो 2 times of X plus Y क्या हो जाएगा 180 degree यहां से X plus Y की value निकल किया जाएगी 90 degree ठीक है यानि कि angle BCD क्या है X plus Y और X plus Y का हमने क्या प्रूव कर जाएगा 90 अगर आप figure के अंदर काम करते है तो question कितना simple हो जाता है ठीक है तो बचो हर एक question को जरूर देखे हर एक question most important है Question 7 ABC is a right angle triangle in which angle A क्या है 90 degree एक right angle triangle बनाओ और जो 90 रखना है वो A पे रख देना ये angle क्या है 90 degree है और vertex क्या है ये A है ये B है मानलो और ये C है और ये कह रहा है AB is equal to AC है ये दोनों side क्या है equal है अगर ये दोनों side equal है तो इनके जो opposite angle रहेंगे वो भी क्या होंगे equal मिन्स ये X है AC this imply angle B is equal to angle C is equal to X say X हमने अपने तरब से मानल लिया by isocellus property कहें या फिर ये भी कह सकते हो कि if sides are equal equal then angles are also equal angles की बज़ए आप opposite angles बहुचते है ठीक है अब देखको आपको पता है angles and property of triangle कि तीनों angle का sum कितना रहता है 180 means X plus X plus 90 is equals to 180 2X is equals to 180 minus 90 यहाँ से 2X की value आजाएगी 90 तो X आपको कितना मिला 45 degree तो angle B और angle C तो क्या है equal है means angle B equals to angle C equals to 40 5 degree ठीक है कितना simple question है आप इसको देखके भी बता सकते हैं यह angle 90 degree यह दोनों angle equal दोनों कसम 90 होगा तो इस कितना हो जाएगा 45 degree ठीक है तो next देखते हैं आज तक बच्चों आप लोग पढ़ते आए हैं कि एक equator triangle का हर एक angle 60 degree है आज हम लोग उसको proof कर लेते हैं तो हमने मान लिया कि एक क्या है आपके बास में equilateral triangle है ठीक है अगर यह equilateral है इसका meaning क्या हुआ भी A, B, A, C और B, C तिनों क्या है इक्वल है क्योंकि triangle क्या है equilateral triangle है तो अब देखो A, B और B एक बार हमना इन दोनों sides को consider कर लेते हैं A, B और B, C इक्वल है तो इनके जो opposite angle रहेंगे वो भी क्या होंगे इक्वल होंगे तो A, B का opposite angle क्या है C है और B, C का opposite angle क्या है C है तो ये X है तो ये भी X रहेगा ठीक है एक बार हम इन दोनों pair को ले लेते हैं इन दोनों pair को consider करेंगे तो B, C और A, C इक्वल है तो B, C के opposite angle X है तो A, C के opposite angle भी क्या रहेगा X रहेगा यानि कि तिनों angle क्या हो जाएंगे यानि कि हमने दो पर इसको देखा कि A, B is equal to A, C और B, C is equal to A, C अगर A, B और A, C इक्वल है तो A, B का opposite angle C और A, C का opposite angle B इसको मान लिया हमने X से B, C का opposite angle क्या है A और A, C का opposite angle क्या है B जब B आपका X है तो ये पूरा क्या हो जाएगा X के equal means angle A is equal to angle B और angle B किसके equal है angle C के और इसको क्या मान लिया हमने X ठीक है अब आपको पता है triangle के तीनों angle का sum क्या रहता है 180 degree X plus X plus X is equal to 180 3X is equal to 180 X कितना मिला 180 divided by 3 is equal to 60 degree means X की value आपको 60 मिली तो हर एक angle कितना degree का हो जाएगा आइसोसेलेस्ट आइंगल में 60 degree का ठीक है बड़े ही simple और interesting questions है इस exercise के तो बच्चों उमीद करते हैं आपका सब question अच्छे से समझ आये होंगे और आप लोग हरे question को अच्छे से खुद से try करेंगे थैंक यू